बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज की इस वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र B.Com 3rd year में है, याद रखना B.Com 3rd year में है, उनके लिए हम लेके आए हैं मनी एंड फाइनेंशियल सिस्टम का। तो फाइनेंशियल जो सिस्टम है आपका paper, money and financial system का जो पेपर है 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करने वाले हैं और आप इन क्वेश्चनों को याद करके 70% प्लस लाने वाले हैं। मतलब कि आप दो दिन के केवल दो दिन आप तैयारी करना और 70% प्लस आने वाला है। तो आपको अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, Paper Hacker YouTube channel को, और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में हमसे पूछिएगा, मैं आपसे बोलता हूँ कि आप उसके बारे में हम रिटर्न जरूर करेंगे। और आप यदि कोई भी हमारे सब्जेक्ट का नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हमारे paper hacker dot in website पर जाता हूँ जाना होगा। तो सबसे पहले आप लिंक एक मिनट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है Paper Hacker डॉट इन का, उस पर टच करिएगा। एक आपको बटन मिलेगा B.Com 3rd year, उस बटन पर आप टच करिएगा, नीचे सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे और वहाँ से हमारे एप्लीकेशंस, वीडियोज सब कुछ देख पाएंगे हमारी वेबसाइट पर, जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ हम बात करने वाले हैं इनमें कौन-कौन से क्वेश्चन 2022 के एग्जाम में आ रहे हैं, मतलब कि जो अभी हाल ही में आपका पेपर होने वाला है उसमें क्या-क्या छप रहा है। ध्यान से देख लीजिएगा, न्यू मॉडल पेपर के आधार पर मैं लेके आया हूँ, ठीक है। पहला क्वेश्चन आप याद करेंगे मुद्रा की परिभाषा। याद रखिए मुद्रा की परिभाषा क्या है, आधुनिक जीवन में जुड़ा, अ, कह सकते हैं मुद्रा के योगदान क्या है, मतलब आधुनिक जीवन में जो मुद्रा है, ठीक है, उसका योगदान क्या है, उनके कार्य क्या है, उनके गुण क्या है, उनके दोष क्या है, तो ये पूछा गया है। तो मुद्रा की परिभाषा के साथ में आपको ये पढ़ लेना है और ये सब एक साथ पूछता है तो ये क्वेश्चन लॉन्ग में पूछेगा, यदि केवल मुद्रा की परिभाषा पूछता है तो ये क्वेश्चन शॉर्ट में पूछेगा, ठीक है। तो आपको घबराना नहीं है कि लॉन्ग कौन सा होगा, शॉर्ट कौन सा होगा। जो भी आपके गेस पेपर, नोट्स, बुक, जो भी आप तैयारी कर रहे हैं जिस चीज़ से, उसमें जैसा भी क्वेश्चन दे रखा है वैसे पढ़ लीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है उच्च शक्ति की परिभाषा, ये आपको शॉर्ट में पूछेगा, इसके घटक के साथ स्रोत पूछने लगे तो ये लॉन्ग बन जाता है, वहीं आपको ढाई सौ वर्ड में लिखना है। विभिन्न प्रकार की मुद्रा की परिभाषा, अब देखो विभिन्न प्रकार की मुद्रा की व्याख्या करनी है, अरे जितने प्रकार की मुद्रा है उसके बारे में परिभाषा बतानी है, व्याख्या करनी है और उनकी विशेषता बता देनी है, ठीक है। यहाँ कह रहा है वित्त क्या होता है, ठीक है, और अर्थव्यवस्था में इसके महत्व को समझाते हुए वित्त प्रणाली की विशेषता बतानी है। तो ये आप देख लेना एक बार क्वेश्चन को, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और कई बार रिपीट भी हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वित्तीय बाजार की, अ, क्लासिफिकेशन, मतलब कि वर्गीकरण करना है, और यहाँ पूंजी बाजार बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसके बारे में आप देख लेना और उसके विशेषताओं के बारे में आपको देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बैंक क्या है, बैंक क्या है और इसके प्रकार एवं कार्य के बारे में बताना है, मतलब बैंक क्या है, इसके प्रकार क्या होते हैं, कार्य क्या होते हैं। अर्थव्यवस्था में बैंकों के महत्व क्या है, अर्थव्यवस्था में बैंकों का क्या महत्व होता है, आपको ये देखना है।
ठीक है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के कार्य के बारे में, उनकी कमियों के बारे में, मतलब क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक है उसके क्या कार्य होते हैं और उनकी क्या कमियां होती हैं, ये आप याद करके जाएंगे। एक बार पढ़ लोगे तो सब कुछ याद हो जाएगा, ज़्यादा बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, बाकी सब कुछ बना बना के लिखा ना होता है, ये आप खुद जानते हैं। सहकारी बैंक की परिभाषा शॉर्ट में पूछेगा, सहकारी बैंक की रचना के बारे में छोड़ देना। सहकारी और वाणिज्य बैंक में अंतर, ये क्वेश्चन शॉर्ट में पूछेगा आपसे, इसको याद करके जाना है। शाखा क्या होती है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसका निर्माण कैसे होता है, सीमा क्या होती है शाखा की, वो आपको देख रहा है। राज्य वित्तीय निगम पर निबंध लिखना है, बहुत गैर बैंकिंग वित्तीय समस्या पर लिखिए, ये आपको छोटे छोटे एप्लीकेशन लिखने होते हैं, नोट लेटर लिखने होते हैं, वो आप बड़े आराम से लिख देंगे। भारतीय रिजर्व बैंक क्या होता है, इसके महत्व, ये क्वेश्चन को आपको याद कर लेना है, इसके कार्य क्या होते हैं। मुद्रा के प्रकार ऊपर बता चुका हूँ। देखो उच्च शक्ति मुद्रा और समान मुद्रा के भेद क्या होता है, देखो उच्च शक्ति वाली मुद्रा कौन सी होती है और समान मुद्रा कौन सी है, उनमें अंतर आप कैसे देखेंगे, ठीक है, वो आपको अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय स्रोत के बारे में आपको बता देना, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। और एटीएम क्या होता है, एटीएम स्मार्ट मुद्रा जिसे कहते हैं, एटीएम को आपको देखना है, ठीक है। क्रेडिट कार्ड क्या होता है वो आपको याद करना है, भारत मुद्रा को छोड़ दीजिए, ये आप देखना है। एसडीआर के लाभ क्या होते हैं और खुले बाजार के कार्य कार्यवाही, मतलब खुले बाजार वाला बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो खुले बाजार के बारे में आप पढ़ लेना, ठीक है। बस इतना ही आप देख लेना, काफ़ी यहाँ से फंस जाएंगे। बहुत अच्छे नंबर सत्तर परसेंट की जो बात कर रहा हूँ, एक आ, बस यही काम हो जाएगा। अल्पकालीन, मध्यकालीन और दीर्घकालीन वित्त में अंतर क्या होता है, एक बार पढ़ के चले जाना। बस इतने ये जो क्वेश्चन है जो बहुत बार रिपीट हुए हैं, लगातार एग्जामर में पूछे हैं, तो उन क्वेश्चनों को हम हमेशा आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कराते हैं। आप इन क्वेश्चनों को पढ़ के जाइए, अच्छे से पढ़ के जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। यही नंबर सारे क्वेश्चन आएंगे, बाहर से कुछ नहीं पूछा जाएगा। पेपर होते ही हमारे WhatsApp number seven zero three seven three two seven eight three eight, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप तुरंत सेंड कर दीजिए फोटो खींचकर जो भी आपका पेपर होता है। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।